दोस्तों, कुछ लोग कुछ भी खा लें, कितना भी खा लें, फिर भी वो सेम ही रहते हैं। ना उनका वज़न बढ़ता है, ना चेहरे पर रौनक आती है और ना ही पिचके हुए गाल ठीक हो पाते हैं। क्या आपके साथ भी ऐसा ही होता है? अगर हाँ तो आज की वीडियो आपके लिए ही है। आज हम बात करेंगे पाँच ऐसे फूड कॉम्बिनेशंस की, पाँच ऐसे खाने पीने की चीज़ों की जो कि स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए डिज़ाइन किए गए हैं जो कि चाह कर भी वेट गेन नहीं कर पाते हैं। हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर जैदी। मैं एक आयुर्वेदिक और यूनानी मेडिसिन एक्सपर्ट हूं और पिछले पंद्रह सालों से आप जैसे लाखों लोगों को फिट और हेल्दी जीवन जीने के लिए गाइड और मोटिवेट कर रहा हूं। देखिए, कुछ लोगों के लिए वेट गेन करना दोस्तों उतना ही मुश्किल हो जाता है जितना कि किसी और इंसान के लिए वेट लूज़ करना। और यहाँ पे सिर्फ कैलोरी बढ़ाने की बात नहीं है, सिर्फ इसी का सवाल नहीं है कि हम खूब सारा खाना खाएं। यहाँ ये भी इम्पॉर्टेंट है कि वो कैलोरीज किस क्वालिटी की हैं, क्योंकि हमारा एम जो है वो सिर्फ वेट गेन करना नहीं है बल्कि हेल्दी वेट गेन करना है। आज जो फूड कॉम्बिनेशंस मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ वो आपके अंदर सिर्फ कैलोरीज नहीं भरते हैं बल्कि आपकी बॉडी के साथ नेचुरली काम करते हैं विदाउट कॉजिंग एनी डाइजेस्टिव और हेल्थ इश्यूज। ये कॉम्बोज साइंटिफिकली प्रूवन है कि ये नेचुरली आपके वेट को बढ़ाते हैं और वो भी बिना अननेसेसरी फैट को बढ़ाए। तो वीडियो को एंड तक आप ज़रूर देखिएगा, इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और आप धीरे-धीरे नेचुरली अपना वेट जो है वो बढ़ा पाएंगे। तो पहला कॉम्बिनेशन है दोस्तों banana milk shake with peanut butter. देखिए, हम सबको पता है कि केला एक क्विक, टेस्टी और न्यूट्रिशियस फ्रूट है और ये वज़न को भी बढ़ाता है। लेकिन आप किसी भी ऐसे इंसान से पूछ लीजिए जो कि वज़न बढ़ाना चाहता हो, उसने सबसे पहले केला ज़रूर ट्राई किया होगा। और कई बार सिर्फ केला खाने से आपकी बात नहीं बनती है, वज़न नहीं बढ़ता है। और इसीलिए अगर आप इसके साथ में थोड़ा सा दूध और एक टीस्पून पीनट बटर मिला लें, इसका शेक बना लें और इसमें चीनी की जगह शहद या फिर कुछ खजूर की गुठली निकाल के गुदा डाल लें, तो ये आपके लिए एक पावर हाउस बन जाता है जो कि आपको सिर्फ एनर्जी ही नहीं देता है बल्कि हेल्दी वेट गेन भी कराता है। देखिए, बनाना में नेचुरल शुगर्स होते हैं जो कि आपको एक क्विक एनर्जी देते हैं। इसके साथ मिल्क ऐड करने से आपको प्रोटीन और फैट्स मिलते हैं जो कि आपकी मसल्स को फ्यूल देते हैं। और जब इसमें हम पीनट बटर ऐड कर देते हैं तो उसमें हेल्दी फैट्स और एक्स्ट्रा प्रोटीन का तड़का भी लग जाता है। ये कॉम्बिनेशन आपको कैलोरीज का एक अच्छा खासा बूस्ट देता है और वो भी हेल्दी कैलोरीज जो कि आपकी बॉडी को नेचुरली वेट करने में हेल्प करती हैं, नुकसान नहीं देती हैं। तो अगर आपको वेट गेन करना है तो ये बनाना पीनट बटर शेक आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगला कॉम्बिनेशन है दोस्तों पनीर और रोटी देसी घी के साथ खाना।
देखिए, पनीर में हाई क्वालिटी प्रोटीन और हेल्दी फैट्स होते हैं जो कि आपकी मसल्स को नेचुरली बिल्ड करते हैं। रोटी से मिलता है आपको कार्बोहाइड्रेट और इसके साथ जब आप घी को ऐड करते हैं तो बस समझो मैजिक हो जाता है। घी एक्स्ट्रा कैलोरीज और हेल्दी फैट्स को ऐड करता है आपकी डाइट में, जो कि डायरेक्टली आपके वेट गेन को सपोर्ट करता है without any unhealthy fat buildup. तो आपको करना क्या है, आपको बस थोड़े से पनीर लेना है, उसकी भुर्जी बना लेनी है और अपनी रोटी और भुर्जी दोनों में आपको थोड़ा थोड़ा सा गाय का देसी घी ऐड करना है और उसको खाना है। बस ये एक perfect calorie rich nutritious meal बन जाएगा जो कि तेज़ी से आपके वज़न को बढ़ाने में आपकी हेल्प करेगा। अब चलिए अगले फूड कॉम्बिनेशन की तरफ चलते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो, कुछ अच्छी नई जानकारी आपको इससे मिल रही हो जो कि आपके काम आने वाली है, तो फटाफट से वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर अगर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और अगर मन में कोई सवाल है तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। और हाँ, इस तरह की और भी नई नई इन्फॉर्मेशन, रेमेडीज़ और फन फैक्ट्स के लिए आप चाहें तो हमारे WhatsApp चैनल को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, जहां मैं हर रोज़ आपको बढ़िया बढ़िया जानकारियां सेंड करता रहता हूं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आप इस क्यू आर कोड को स्कैन करके भी हमारे WhatsApp चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और हम लोग Instagram के ऊपर भी एक्टिव हैं, जहां रोज़ाना रील्स डालते हैं, तो आप अगर शॉर्ट फॉर्म वीडियोज़ में इंटरेस्टेड हैं तो आप Instagram पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों dry fruits with warm milk. ज़रा सोचिए, रात का वक्त है और आप रिलैक्स करने के लिए लेटे हुए हैं और एक ग्लास गर्म दूध के साथ कुछ ड्राई फ्रूट्स खा रहे हैं, है ना कितना सूदिंग। दिखने में ये एक छोटा सा स्नैक आपको लग सकता है, लेकिन वेट गेन के लिए ये एक बड़े कमाल की चीज़ है। देखिए, ड्राई फ्रूट्स जैसे कि बादाम, काजू, अखरोट, मुनक्का, किशमिश और खजूर के अंदर कॉन्सेंट्रेटेड कैलोरीज होती हैं, फाइबर होता है और बहुत सारा हेल्दी फैट होता है। और जब इसको हम दूध के साथ लेते हैं तो दूध का प्रोटीन और फैट भी इसमें ऐड हो जाता है, जो कि वेट गेन में आपकी बहुत मदद करता है, और वो भी बिना किसी अनहेल्दी फैट के। वैसे इसके साथ में एक और प्रो टिप भी है, और वो ये कि इन ड्राई फ्रूट्स को आप खाने से पहले 6 से 12 घंटे के लिए पहले पानी में भिगो कर रख दें, फिर इनका छिलका उतार कर इनको खाएं तो आपको और भी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और अगर आप थोड़ा सा और एक्स्ट्रा फ्लेवर चाहते हैं और कैलोरीज को भी बढ़ाना चाहते हैं तो आप दूध में थोड़ा सा शहद भी ऐड कर सकते हैं। तो रात को टीवी देखते हुए या फिर बेड पर जाने से पहले एक ग्लास वार्म मिल्क और इन रिच ड्राई फ्रूट्स को आप ज़रूर एंजॉय करें। ये सिर्फ आपकी हेल्थ को ही नहीं, आपके माइंड को भी रिलैक्सेशन देगा। अगली ड्रिंक है दोस्तों एक ऐसी चीज़ जो कि शायद आपने पहले कभी ट्राई नहीं की हो, लेकिन अगर आप वेट गेन करना चाहते हैं, इसके लिए सीरियस हैं, तो ये एक पावर हाउस ड्रिंक है जो कि आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ सत्तू ड्रिंक की। जी हाँ, अगर आपने सत्तू ड्रिंक ट्राई नहीं किया है तो आप एक ज़बरदस्त चीज़ को मिस कर रहे हैं।
देखिए, सत्तू जो है ये भुने हुए चने से बना हुआ होता है, इसलिए इसके अंदर प्रोटीन और एनर्जी बहुत सारी होती है। और जब हम इसे मिल्क और हनी के साथ मिक्स करते हैं तो ये एक ऐसा ड्रिंक बन जाता है जो कि डायरेक्टली मसल गेन को सपोर्ट करता है। आप समझ सकते हैं कि सत्तू का प्रोटीन और मिल्क का फैट और कैल्शियम, ये दोनों चीज़ें मिलके आपको एक बैलेंस्ड एनर्जी और वेट गेन का बूस्ट देते हैं। इस ड्रिंक को बनाना भी बहुत आसान होता है। बस आप तीन चार टेबल स्पून ले लीजिए सत्तू के और इसको एक ग्लास मिल्क के अंदर मिक्स कीजिए। ऊपर से थोड़ा हनी डालिए स्वीटनेस के लिए और इसको मॉर्निंग में या फिर पोस्ट वर्कआउट आप ले सकते हैं। तो अपने प्रोटीन शेक या फिर ड्रिंक की जगह आप सत्तू का ये यूनिक ड्रिंक ट्राई कीजिए और देखिए कि कैसे ये तेज़ी से आपको वज़न बढ़ाने में हेल्प करता है। पांचवा कॉम्बिनेशन है दोस्तों mashed sweet potatoes with ghee and nuts. देखिए, स्वीट पोटैटोज यानी शकरकंदी जो होती है, इसके अंदर कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो कि धीरे धीरे डाइजेस्ट होते हैं पेट में और आपको स्टेडी एनर्जी और फुलनेस का एहसास कराते हैं। और जब इसके अंदर हम घी और ड्राई फ्रूट्स को ऐड कर लेते हैं, जैसे कि बादाम या फिर अखरोट को, तो ये एक्स्ट्रा कैलोरीज को और भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं। इसको बनाने का भी दोस्तों अपना अलग ही मज़ा है। बस आपको शकरकंदी को बॉईल करना है, मैश कर लेना है और फिर इसमें एक चम्मच देसी घी ऐड करना है और ऊपर से थोड़े से बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल देने हैं। आप चाहें तो थोड़ा सा फ्लेवर बढ़ाने के लिए इसमें आप दालचीनी पाउडर भी ऐड कर सकते हैं या फिर गुड़ भी मिला सकते हैं। इस स्नैक को आप सुबह नाश्ते में या फिर शाम को खा सकते हैं। तो ये हैं दोस्तों वो पांच वंडरफुल पावरफुल फूड कॉम्बिनेशंस जो कि आपके वेट गेन जर्नी को नेचुरली और हेल्दी तरीके से सपोर्ट करेंगे। आप अपने रूटीन में इन्हें आराम से इंक्लूड कर सकते हैं और आप डिफरेंस धीरे धीरे खुद ही महसूस करेंगे। और हाँ, ये सब चीज़ें आपको एक साथ खाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक या दो चीज़ से आप स्टार्ट कर सकते हैं और फिर कुछ कुछ टाइम के बाद इनको बदल बदल कर खा सकते हैं। आपको इनमें से सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ सूट करती है, कौन सी चीज़ आप लेना चाहते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और उसके बाद आपको फ़ायदा कैसा मिलता है, वज़न कितना बढ़ता है, वो भी बाद में मुझे आपके यहाँ इस वीडियो पर ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और मन में कोई शंका है तो नीचे कमेंट में पूछ लीजिए।